सुप्रभाद बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ, आप सभी अपने घरों में शुरक्षित और अच्छे होंगे बेटे, पिछले वीडियो में हमने पार्ट साथ आपकी हंदी व्याकरन पुस्तक का पार्ट साथ विशेशन पढ़ा था इसमें हमने विशेशन और विशेशन के चार भेद के बारे में विस्तारपुर्वक पढ़ा था, आज बेटे हम इसके प्रेशन तर करेंगे आपके अभ्यास प्रेशन पत्रों में पहला जड़ा सोची और बताईए है, इसका पहला प्रेशन देखिए अपने विध्याले के लिए आपके तीन विशेशन शब्दों का प्रियोग करेंगे, सुन्दर, बड़ा, सफाई ये क्या है, तीन विशेशन शब्द, सुन्दर, बड़ा और सफाई निश्यत परिमान वाचक विशेशन और ए निश्यत परिमान वाचक विशेशन का एक उधारन दीजिए विशेशन की परिभाश और इसके भेदों को उधारन साइत समझाईए इसमें आपको विशेशन की परिभाश संग्या तता सर्वनाम की विशेशता बताने वाले शाब्द विशेशन कहलाते हैं विशेशन के चार भेद होते हैं गुणवाचक विशेशन, संख्यावाचक विशेशन, परिमानवाचक विशेशन और सार्पनामिक विशेशन फिर आप गुणवाचक विशेशन, संख्यावाचक विशेशन, परिमानवाचक विशेशन और सार्पनामिक विशेशन के क्या एक एक उधारन या दो दो उधारन आप लिख सकते हैं जो मैं अभी आगया आपको करपाऊंगे उसी में से देख के आप कर लेना विशेशन और विशेशन में क्या अंतर है इसका उतरा बेटे अपने चेप्टर के स्टार्टिंग में आपको सबसे पहले विशेशन की परिभाशा लिखनी है जो शब्द संग्या या सर्वनाम की विशेशन अपताते हैं वे शब्द विशेशन कहलाते हैं जैसे काली गाय घ बाहस च रहे हैं यह परवत उचा हैaurais दो धरन ने उसके बाद आपको की परिभाषा विशेशन दुड़ारा जिन सब्दों की विशेशता बताई जाती है उन्हें विशेश कहते हैं जैसे इमांदार आदमी और इमांदार विशेषन है आपकी पुस्तक में है, निश्चित संख्या वाच्च पिशेशन जो शब्द संग्या और सरणाम शब्दों की निश्चित संख्या के बारे में बताएं, उन्हें निश्चित संख्या वाच्च पिशेशन कहते हैं, जैसे मेरे पास आठ पुस्तके हैं, तो इसमें पुस्तको लगया है young निश्रित संवच्छा वाचक विशेशन जो शब्द संग्य और सरग्णम शब्दु के निश्चत विश्चर संवच्छ विशेशन जैसे आद काश में कई पक्षी उड़ रहे हैं आज वखक्षा में कुछ ही बच्चे आए हैं तो कुन्हें और कई अगला प्रेशन आपके आपके बुक में फिल करने हैं ये दोनों प्रेशन आपको बेटा अपने नौट बुक में करने हैं पांचों प्रेशन तीन आपके मौखिक हैं ये और दो आपके मौखिक प्रेशन हैं तीन आपके लिखिक प्रेशन हैं अगला प्रेशन देखिए सही विशेशन बना कर रिक्किस्तान भरिये यहाँ पे कुछ शब्द दिये होगे हैं चमक, वर्ष और सुख इसको हाँ विशेशन शब्द बनाएंगे और इसके according अपके sentence के हिसाब से वहतारा बहुत चमकीला है तो चमक से विशेशन क्या बन जाएगा चमकीला इस सहर में सब सुखी हैं सुख नहीं आएगा बटे यहाँ पे क्या आएगा सुखी हैं हमारे वार्ष हमारे विद्याले में वार्षिक उच्चव मनाया जाएगा तो इस तरह से आपको निश्यत संख्या वाचक का उद्धारन है कुछ और बहुत ठीके गुण वाचक विशेशन मीठा आम पीला कुरता यह कोई भी आप उद्धारन लिख सकते हो चालाक लोम्री ठीके या चालाक बंदर शेतान बंदर या या बहदुर सैनिक कोई भी उद्धारन गुडवाचक विशेशन का निश्यत संख्या वाचक विशेशन दो लेटर दूद चार किलो आम या जो भी अपने अकॉरिंग डिखना चाहें सार्णामिक विशेशन सार्णामिक विशेशन का उद्धारन यह है वह सार्णाम पर स हीध ऋर गलत कतन और बिशहरन का बताते हैं संख्या वाचक विशेशन के दो बेद होते हैं यह का विशेशन ऐसा है नहीं गलत प्रेश्ण पाच है निम्लिकित प्रेश्णों के सही विकल्प पर सही का चिन्न लगाईए संग्या के कुछ गुण दोश आकार अवस्था आधी के बारे में कौन सा विशिशन बताता है तो उसके बारे में गुण वाचक विशिशन से हमें पता चलता है गुण वाचक विशिशन की यही परिभाश होती है जो विशेशन संख्या और सरणाम की संख्या बताते हैं उसे क्या कहेंगे हम संख्या वाच्छ विशेशन बुड़ा शब्द क्या है अवस्ता है बुड़ा ना बुड़ापी की अवस्ता है तो बटी इस प्रेशन आपको किसमे करने हैं पृस्तक में ही करने है, प्रेशन दो, त्रीन, चार और पांच, आपका प्रेशन जड़ा सोच्षयूर बजताईए, और योगात्मत मुल्यन करने, और आपका ये लिकित प्रेशन, ये आपको अपने नौट बुक में करने हैं, ठीक है बटे, और बाकी जो आपको आपका ही complete हो गया है आपको इस chapter को अच्छी से read करके और learn करना है ठीक है आपके chapter 7 complete हो गया है अगली वीडियो में हम अगला chapter स्टार्ट करेंगे तब तक के लिए बाबाई बेटे have a nice day ओके बाई